नमस्कार मैं हूँ सुकृती रोय और आप देख रहे हैं One India Hindi में शामल हुए हैं हरीश मीना ने 2014 लोकसभा चनाव में अपने ही भाई नमो नारायण मीडा को हराय था जो कि कॉंग्रस के टिकेट पर दौसा सीट से लड़े थे चनाव प्रचार के दोरान हरीश मीना के बड़े भाई नमो नारायण मीडा अकसर कहा करते थे कि पग्ड़ी तो बड़े भाई के ही सरबंधी है। ऐसे बात पर हरीश मीडा ने भी कभी कोई पलटवार नहीं किया। लेकिन 2014 लोगसभाज चुनाव में जीत की पगड़ी छोटे भाई के ही सरबंधी। हरीश मीडा की जीत के साथ दौसा में बीजेपी को 25 साल बाद विजय नसीब हुई थी। 1989 में नातु सिंग गुरजर बीजेपी के टिकेट पर चुनाव लड़ा था और जीत हासल की थी। दौसा लोगसभाज सीट पर अधिकतर कॉंग्रस का ही दबदबार रहा है। वहीं आपको बता दें कि राजस्थान में गुरजर समुदाय बीजेपी के पक्ष में वोट करता है और मीडा समुदाय कॉंग्रस के पक्ष में इस बार गणत बदलता दिख रहा है। कॉंग्रस के पास पार्टी अधिक्ष के तौर पर सचन पाइलेट है जो गुरजर समुदाय से आते हैं और अब हरीश मीडा भी कॉंग्रस में आ गए हैं। मतलब कॉंग्रस का मीडा वोट बैंक और मजबूत होने की संभावना है और बीजेपी के गुरुजर वोट बैंक में कॉंग्रस सेंद लगा सकती है पाइलेट के सहारे। राजस्तान की मौजुदा वधान सभा में 13 गुरुजर वधायक हैं और 30 से 40 सीटों पर इनका असर है। वही कम से कम 50 सीटों पर मीडा वोटरों का प्रभाव है। सबसे बड़े मीडा नेता बाने जाने वाले किरोडी लाल मीडा इस बार बीजेपी में हैं। वही आपको बता दें कि हरीश मीना का पूरा नाम हरीश चंदर मीना है। वही 1976 बैच के IPS हरीश मीना 2009 से 2013 तक राजस्तान के DGP रहे। हरीश मीना ने रटैर होने के बाद 2014 में बीजेपी के टिकेट पर लोगसभाद चनाव लड़ा और जीत गए। हरीश मीना को 1996 में इंडियन पुलिस मेडल और 2002 में प्रेसिडेंट मेडल से भी नवाजा जा चुका है। हरीश मीना का जन्म बामन वास सवाई माधुपुर राजस्तान में 5 सितंबर 1954 में हुआ था। वही हरीश मीना की कुल संपत्ती की बात करे तो उनके पास 6 करोड से थोड़ी ज़्यादा संपत्ती है। फिल हाल असे वीडियो में इतना ही ऐसी ही कई अन्ने जानकारियों के लिए बने रहिए हमारे साथ।